हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? I hope सब बढ़िया होंगे। मैं भी एकदम मज़े में हूँ। तो आज जो मैं बना रही हूँ डिश तो वो है siddu. तो जो बेसिकली शिमला और कुल्लू में बनाए जाते हैं। आ, मैं कांगड़ा से बिलोंग करती हूँ लेकिन कांगड़ा में नहीं बनाए जाते हैं। तो मैंने एक बार खाए हैं तो सोचा क्यों ना आज मैं घर पे बनाऊँ और आपके साथ भी शेयर करूँ। तो चलो चलते हैं किचन की ओर। यहाँ मैंने उड़द की दाल ली है, इसको ओवरनाइट गर्म पानी में भिगोने के लिए रख देंगे। अभी जो है ये दाल भीग चुकी है, अभी इसको मैंने ग्राइंड करना है। दाल को अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है और siddu बनाने से पहले थ्री फोर आवर्स पहले ही इसको ग्राइंड कर लेना है। तो अभी जो है मैं इसका डो रेडी कर रही हूँ। इसके लिए मैंने गेहूँ का आटा लिया है। आ, सुपर फाइन आटा भी ले सकते हो आप। तो मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा लिया है और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ ईस्ट डालूँगी, थोड़ा सा नमक डालूँगी और आप चाहो तो घी भी डाल सकते हो, मैं ऑयल डाल रही हूँ। और इसको अच्छी तरह से इसका एक मिक्स करेंगे इसको और फिर गर्म पानी से इसको डो रेडी कर लेंगे। इससे जो है वो अच्छी तरह से फूल जाएगा। अभी जो है डो रेडी हो चुका है। अभी मैं इसके ऊपर ऑयल लगाऊँगी और प्लास्टिक रैप से मैं इसको ढक के रख दूँगी। टू थ्री आवर्स में ये हो जाएगा। जब तक आटा रेडी होगा तब तक मैं इसकी स्टफिंग रेडी कर लेती हूँ। इसमें मैंने लिए है उड़द की दाल। अभी मैं डाल रही हूँ यहाँ पे हल्दी, नमक और थोड़ा सा हींग, गरम मसाला डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। दाल को जो है हमने तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से मिक्स करना है, जिससे वो अच्छी तरह सॉफ्ट हो जाए। अभी यहाँ दाल अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अभी मैं एक प्लेट लूँगी और इसमें इसका बैटर डाल के इसको स्टीम करने के लिए पाँच से सात मिनट तक रख दूँगी। अभी दाल जो है स्टीम हो चुकी है। अभी मैं इसे अलग बर्तन में निकाल के अभी मैं इसमें ऐड करूँगी, जैसे प्याज और हरी मिर्चा, धनिया ऐड करके इसको मिक्स कर लूँगी। दाल की स्टफिंग जो है रेडी हो चुकी है। तो अभी मीठे की स्टफिंग रेडी करते हैं। तो जिसमें मैंने आटे को रोस्ट कर लिया है और गुड़ लिया है, बादाम और तिल। दोनों स्टफिंग रेडी हो चुकी है, नमकीन siddu की और मीठे siddu की।
तो अभी जो है आटा रेडी हो चुका है, अच्छी तरह से वो फर्मेंट हो चुका है। तो अभी मैं इसका स्टफिंग रेडी करती हूँ।
आप भी देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से आटा जो है फूल चुका है। आटे की जो है सारी हवा को निकालना है तो एक बार फिर से इसको मैं अच्छी तरह से इसका डो बनाऊंगी। अभी इसकी एक लोई लेंगे, थोड़ी बड़ी लेंगे और लोई जिसको मतलब पेड़ा बोलते हैं वो लेंगे और इसको अच्छी तरह से ऐसे घुमाएंगे हाथों में, हथेलियों में। फिर इसकी स्टफिंग को इसके ऊपर अंदर भर देंगे और अच्छी तरह से इसको चारों ओर भरना होता है, फिर इसको बंद करना होता है। तो मैं ये नमकीन siddu की स्टफिंग को राउंड शेप में बनाऊंगी। नमकीन siddu बन के रेडी हो चुका है, अभी इसको पकाएंगे। अब मीठे siddu की बारी है तो इसको मैं बना रही हूँ अभी। तो यहाँ पे जैसे पेड़ा लेते हैं वैसे लिया और अभी इसको मैं इसकी स्टफिंग को भर रही हूँ। तो इसकी जो मैं शेप दे रही हूँ वो अलग सी रहेगी, लंबाई में रहेगी।
मीठे वाला siddu भी बन के रेडी हो चुका है तो अभी मैं इसको जो है गैस में पकाऊँगी। अभी ज़्यादा नहीं पकाना होता है हल्का हल्का सा पकाना होता है, फिर इसको स्टीम देंगे। तो उसके लिए मैंने पानी जो है वो गर्म करने के लिए रख दिया है। तो अभी इनको डाल देंगे और अच्छी तरह से इनको भी पकने के लिए कोई पंद्रह से बीस मिनट तक रखेंगे। तो यहाँ हमारे siddu जो हैं रेडी हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कितने फूले फूले से लग रहे हैं। और इनको हम जो है छोटे छोटे पार्ट्स में कट करेंगे और घी के साथ या हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो आप देखो कितने टेस्टी लग रहे हैं।